नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है औसित और आप देख रहे हैं JEET ELECTRIC। तो आज का हमारा वीडियो का जो टॉपिक है वो है एक Main switch डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में। देख सकते हैं हमने ये जो Main switch कनेक्ट किया ये 200 एम्पियर का है, three phase में है, ठीक है। और इसके साथ हमने एक busbar को भी कनेक्ट कर दिया जो कि 100 एम्पियर का है, ठीक है। तो ये busbar आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये 100 एम्पियर का busbar है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इनपुट सप्लाई जो लेंगे तो हमारा फेज सप्लाई यहाँ पे कनेक्ट होगा, रेड येलो ब्लू ये तीनों यहाँ पे, और इस साइड में न्यूट्रल। तो यहाँ पे हमने 95 स्क्वायर एमएम का जो एल्यूमिनियम केबल होता है उसे इस Main switch में पावर सप्लाई के लिए यूज करेंगे। और इसका जो आउटपुट हमने ले लिया यहाँ से, रेड येलो ब्लू ये तीनों हमारा आउटपुट। यहाँ पे हमने 25 स्क्वायर एमएम का जो कॉपर वायर आता है, सिंगल जो वायर है, उसे हमने यूज किया ये तीनों। और यहाँ पे इसका लक्स हमने जो यूज किया, आप दिखा सकता हूँ आपको, ये देखिए ये है वो लक्स, ये छोटा वाला हमने यूज नहीं किया, ये जो बड़ा वाला आप देख रहे हैं इसका होल थोड़ा बड़ा है ये, लेकिन ये 25 स्क्वायर एमएम का ही है। इसे हमने यूज किया ताकि इस नट बोल्ट में अच्छे से फीड हो जाए, ठीक है। और इस न्यूट्रल के लिए हमने 35 स्क्वायर एमएम का एल्यूमिनियम केबल यूज किया। इसका लक्स एल्यूमिनियम का है और 35 स्क्वायर एमएम का केबल है, 35 स्क्वायर एमएम का लक्स यूज किया है यहाँ पे। और ये इसका जो आउटपुट केबल यहाँ पे गया है, ये रेड केबल थोड़ा छोटा पड़ गया, इसलिए हमको इस साइड में इसे घुसाना पड़ा। अब देख सकते हैं इस साइड में इसे कनेक्ट कर दिया यहाँ पे रेड पे, और येलो और ब्लू जो दो बाकी का है इसे हमने कनेक्शन कर दिया इस साइड में, ठीक है, येलो ब्लू और न्यूट्रल यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने 100 एम्पियर का busbar कनेक्ट किया। तो यहाँ पे हमारा जो busbar है यहाँ से आउटपुट होके यहाँ से वायर कनेक्शन अभी ये किया है हमने, पूरा कनेक्शन नहीं किया, अभी काम चल रहा है। यहाँ पे starter में कनेक्शन हो गया, यहाँ पे सभी three phase starter लगा हुआ है, यहाँ पे चारों starter है। यहाँ पे हमारा ड्राई मोटर 15 एच पी 10 एच पी का जो मोटर होता है वही मोटर यहाँ पे चलाने वाले हैं, इसीलिए हमने ये starter चारों कनेक्ट किया। यहाँ पे इसका वायरिंग अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, चल रहा है काम, आप देख सकते हैं। ये 2.5 स्क्वायर एम एम का केबल है। यहाँ पे हमने एल्यूमिनियम जो 16 स्क्वायर एम एम का जो लक्स आता है उसके साथ एडजस्ट करके इसे क्लैंपिंग किया है, आप देख सकते हैं अच्छे से, ठीक है। तो ये 16 स्क्वायर एम एम का जो लक्स है उसके साथ 2.5 स्क्वायर एम एम का गेज को थोड़ा मोटा करके इसके साथ एडजस्ट करके क्लिम्पिंग कर दिया। अगर छोटा 2.5 का 2.5 स्क्वायर एम एम का लक्स को यहाँ पे सेट नहीं, फीड नहीं हो पाएगा इस नट बोल्ट में, इसलिए हमने 16 स्क्वायर एम एम का जो एल्यूमिनियम लक्स है उसके साथ कनेक्ट कर लिया। और यहाँ पे इसका और एक काम बाकी रह गया, इसका जो अर्थिंग पॉइंट है और ये busbar का जो अर्थिंग पॉइंट है, ये, ये starter का भी अर्थिंग पॉइंट है, ये सभी अर्थिंग पॉइंट को हमारे, हमारे जो अर्थिंग है अर्थिंग के साथ इसे कनेक्ट करना होगा, ठीक है। तो Distribution panel आप जब तैयार करेंगे एक चीज़ ध्यान रखेंगे, सारे केबल का जो लग्स का जो नट बोल्ट है अच्छे से टाइट होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक 200 एम्पियर का Main switch के साथ 100 एम्पियर का busbar यूज किया। आप चाहे तो 200 एम्पियर के जगह यहाँ पे 100 एम्पियर का Main switch के साथ 100 एम्पियर का busbar भी यूज कर सकते हैं। तो ये था हमारा जो पैनल है, इसका पूरा डायग्राम। तो ये जो Main switch है इसका वीडियो हमने हमारे चैनल पे पहले से दिया हुआ है, आप चाहे तो चैनल पे जाके ये वीडियो भी देख सकते हैं अलग से। busbar का भी वीडियो यहाँ पे आपको मिल जाएगा और BCH Starter का रिपेयरिंग उसका वीडियो भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करिए, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।